नमस्कार, FoodCravingsUnlimited में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे होटल स्टाइल सांभर। तो हम देखेंगे इसको कैसे बनाना है। इसके लिए मैंने ली है तुअर की दाल, जिसको हम अरहर की दाल भी कहते हैं। तो ये एक कटोरी मैंने यहाँ पे तुअर की दाल ली है, उसको अच्छे से धो के कुकर में डाल दिया है। एक कटोरी दाल के लिए हम यहाँ पे तीन कटोरी पानी यूज़ करेंगे और आधा छोटी चम्मच उसमें हल्दी डाल देंगे और कुकर को हम ढक्कन रख के चार से पाँच से सीटी होने देंगे। अब हमें चाहिए इसके लिए सब्जियाँ। सब्जी में यहाँ पे मैंने लिया है एक बैंगन, एक टमाटो, आलू, एक प्याज, कड़ी पत्ता, ड्रमस्टिक और हरा धनिया। सब्ज़ी आप आपके हिसाब से ले सकते हो। और अब हम इसके लिए बनाएंगे तड़का। तो तड़के के लिए मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल गरम कर लिया है। तेल में हम डालेंगे मस्टर्ड सीड, जीरा, उसके बाद हम डालेंगे लाल सूखी मिर्च और यहाँ यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा हींग। इसको अच्छे से मिला लेंगे। फिर अब हम इसमें ऐड करेंगे कड़ी पत्ता, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर डालेंगे प्याज बारीक कटा हुआ, इसको अच्छे से पकने देंगे। फिर इसमें हम डालेंगे लहसुन अदरक की पेस्ट आधी छोटी चम्मच। अब हम इसमें मसाले ऐड करूँगी। मसालों में यहाँ पे मैंने लिया है, यहाँ पे मैं आधी छोटी चम्मच हल्दी ऐड करूँगी, लाल मिर्च का पाउडर दो चम्मच। लाल मिर्च आप आपके अकॉर्डिंग ले सकते हो, कम ज़्यादा कर सकते हो। एक चम्मच धनिया पाउडर। फिर यहाँ पे मैं दो चम्मच सांभर मसाला पाउडर यूज़ करूँगी। इसको अच्छे से मिला लेंगे। और अब हम इसमें सब्जियां ऐड करेंगे। वन बाय वन करके सब सब्जी मैं ऐड करूँगी। यहाँ पे मैं डालूँगी आलू कटा हुआ बारीक, बैंगन बारीक कटा हुआ, मिक्स कर लेंगे इसको अच्छे से। ड्रम स्टिक को मैंने लंबा लंबा काट लिया है अच्छे से और ऊपर से उसको छील लिया था। एक टोमेटो, और अब हम लास्ट में इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसको पाँच से छः मिनट के लिए पकने देंगे। ढक्कन रख के पाँच से छः मिनट के बाद ये पक के तैयार है। अब हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे इमली का घोल। यहाँ पे मैंने इमली को पानी में भिगो के रखा था, वो घोल मैंने यहाँ पे ऐड किया है। और हम डालेंगे हमारी तुअर की दाल। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम यहाँ पे डाल देंगे पानी लास्ट में। पानी की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो कि आपको जितना गाढ़ा चाहिए या पतला चाहिए उसके हिसाब से आप पानी डाल सकते हो। थोड़ा सा गुड़ डाल लेंगे यहाँ पे। गुड़ और इमली डालने से उसको खट्टी मीठी स्वाद आता है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर लास्ट में डालेंगे नमक स्वादानुसार और इसको अच्छे से एक उबाल आने देंगे। ये हमारा होटल स्टाइल सांभर बन के रेडी है। और इसको हरा धनिया डाल देंगे लास्ट में। ये हमारा सांभर इडली के साथ खाने के लिए एकदम रेडी है। गर्मा गर्म इडली के साथ गर्मा गर्म सांभर बहुत अच्छा लगता है। तो आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब करो। एंड नीचे दिए कमेंट्स बॉक्स में आप कमेंट भी लिख के बता सकते हो कि आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी। Thank you.